है कि दोस्तों उपर से पान या रहा है पाहड पेसे और यह सड़क के राष्टे और नीचे खट में जा रहा है और यह सड़क है दोस्तों तो इसे गाड़ी आती आती है यह पूर्ण अगरी को गया है रास्ता कि नमस्कार दोस्तों एक नए सफर की शुरूबात करते हैं और आप लोगों से कुछ बात करते हैं मेरा नाम है अकासिंग और आपका हमारे यूटूब चैनल में बहुत-बहुत स्वागत है मैं इस वक्त हूँ जिला चमपावा तैसील टनकपोर की इन खूपसूरत हसीन बादियों में कि दोस्तों टनकपोर से पूर्णागिरी मंदिर की दूरी 21 किलोमीटर है आपको वहां से टैक्सी वाले यहां लेकर आएंगे 60-70 रुपे तक किराया रहता है उनका मिनिमूम कि दोस्तों रास्ते में चलते चलते एक आम का पेड़ मिला और उस आम के पेड़ पैसे यह आम तूटके नीचे गिरा था और मैं इसको खाऊंगा बहुत ही अच्छा है और बहुत ही अच्छी खुसूर आ रही है कि इन पाहडों में घुमते घुमते मुझे हिमाचल परदेश में गाया जाने वाला एक लोकल गीत याद आ गया दोस्तों उस गीत के बोल इस तरह हैं मैं आपको गाकर सुनाता हूं कैसा लगा गोरिये पाडा दा बसुना दिल लुट लगया ओ तेरा हसुना पिपला दे बुटे उपर कुकु बोल दा तनु दिखिया मेरा दिल डोल दा दोस्तों जिस तरह मुझे आता था गहना उस तरह मैंने गाकर सुना दिया दोस्तों यह माचल परदेश की लोकल लेंग बेज में था कर दो कर दो कर दो प्राइब है तो पूर्णागिरी टेमपल अगर आप माता के दर्शन के लिए आ रहे हैं तो अपने साथ में एक चादर वगेरा जरूर लेकर आएं क्योंकि यहां पर रात में ठंड लगता है दोस्तो हमारे यूपी में काफी गर्मी था और यहां आया तो रात में ठोड़ा-थोड़ा ठंड लग रहा था इसलिए अपने साथ चादर वगेरा लेकर जरूर आएं दोस्तो यहां पर ठेरने के लिए धर्मसालाइं फिरी होती है पर उसमें सर्थ यह होता है कि आप जिस धर्मसाला में ठेर रहे हैं उसी धर्मसाला से आपको परसाद खरीदना होता है तो दोस्तो आप भी आईए यहां एक दो दिन रुकिए और एंज्वाई कीजिए माता पूर्णागीरी जी के दर्सन कीजिए यहां पर लेंड स्लाइड हुआ है दोस्तो पूरा पहाड तूटकर सड़क पर आचका है यह देखिए दोस्तो यह पूरा पहाड यह तूटकर यहां नीचे आ चुका है यह देख सकते हैं दोस्तो इसी तरह के लेंड्स लाइड पाड़ों में होते रहते हैं जो दोस्तो बारिस के कारण जो पाड़ों का कच्छा मिट्टी होता है और पत्थर होता है वह सब नीचे आजाता है कि अग्यों पुर्ण तो दोस्तों इसी के साथ आज का व्लॉग यहीं पर करते हैं समाप अगर आज का व्लॉग आपको पसंद आये हो तो वीडियो को लाइक करने कमेंट कर दें और हमारी वीडियो को शेर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करने थैंक यू